मैं मुहमद आशिन, पतेपुर शहर यूपी से हूँ और मेरी बेटी को एपटाइटिस भी हुआ है 2012 में मुझे पता चला था मेरी बेटी को एपटाइटिस भी है मेरी फैमिली नहीं कुसी को हुआ था उसके बाद डॉक्टर ने पूरी फैमिली का टेस्ट करने के लिए बोला था तो मैंने पूरी फैमिली का टेस्ट करो है जिसमें सारे लोग नेगेटिव है और मेरी बड़ी बेटी करीशा जो इस वक्त 12 साल की है उसको पॉजिटिव आ जाओ तो 2012 में मैं ने बेटी को लेके मेदांता हॉस्पिटल देली गुडगाओं में गया टॉक्टर नीलम महान से कंसल्ट किया और मुझे इंटर्फिरोन इंजेक्शन सजेस्ट किया इंटर्फिरोन इंजेक्शन 2013 मार्च में शुरू हुए और पूरे एक साल तक इंजेक्शन उसको लगे इंजेक्शन एक साल लगने के बाद वायरल लूट घटकर डियल करोड पर आगिया लगी पूरी तरह से डिटेक्ट नहीं हुए उसके बाद डॉक्टर ने ओनल ट्रीटमेंट के वारे मैं में बताया जिससे की मैं साहिमत नहीं था वो तब ट्राइल पे थी और अभी भी बच्चों में ट्राइल पे चल रही है तो मैंने उसके साइड इफेट्स को देखते हुए मना सिबनी समझा क्योंकि इंजेक्शन जब बच्ची को लग रहे थे इंटरफेरान तो उसको बहुत सारे साइड इफेट्स हुए जए इसका ब्लड काउंट बहुत कम हो गया था इसके सर में रोज दर्द होता था और बहुत ही तेज दर्द होता था जिससे उसकी पढ़ाई की डिस्टरब हुई इस तरह से इसका वजन भी बहुत जादर कर्म हो गया बहुत दुब्ली पत्ली हो गई तो इंजेक्शन का कुर्स खता होने के बाद जो डॉक्टर ने बताया कि अब इनको ओरल ट्रीट्मेंट मिले जाएंगे जिसके लिए छै महीने का वक्त चाहिए छै महीने करी अच्छे महीने बाद जो मैंने उसका इस बीवी टीय ने टेस्ट कराया तो वो जो वाइरल लोड पहले था सत्रा करोर वो रियक्टिवेट हो चुगा था फिर से सत्रा करोर पे आ गया था उसके बाद कोरर ट्रिट्मेंट के लिए मैंने ज़रूर ही नहीं समझा और मैंने नेट पे सर्च किया मुझे डॉक्टर राजे इश्राव गई लाइफ पोर्स होन्योपथी होस्पिटर का एड्रिस मिला वहां से मैंने विबसाइट पे जागर चेक किया और वहां पे डॉ अमरोपैती में आप इलाज कर सकते हैं और इसके साइड एपेट्स भी नहीं है जो कि मैं शरूर कर रहा हूं और मिले पर रुसा है कि मेरे वे लिए इच्छी होगी श्काटलाग